असलाम्लेकू नैक नेक को किस तरह से वाइट एंड और बॉइट करें तो जितने भी इंग्रीडियन्ट यहाँ पर मैंने लिए हैं सारे हमारे किचन में अवेलेबल होते हैं तो जल्दी-जल्दी से इसको लेकर और वीडियो को देख देखकर जल्दी-जल्दी से बना लीजिए। तो सबसे पहले आप इनकी neck को देख सकते हैं कितनी ज्याधा dark हो रखिए। अगर इससे ज़्यादा भी डाक होगी न तो भी सारी के सारी क्लीन हो जाएगी बिल्कुल एक हफते के अंदर. एक वन विक का चैलेंज है ये जल्दी-जल्दी से पूरी डाकनेस खतम हो जाएगी. आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर एक लाइन सी पड़ी वी है. अब भी आप लोग लास्ट में, वीडियो के एंड में जरूर देखना. तो सबसे पहले हमने यहाँ पर लिया है कॉफी. यह एक चम्मच कॉफी है, तो इसको पूरा सैशे हम लेना है हमने. एंड हाफ लेमन लेना है, हाफ से भी कम, कुछ ड्रॉप्स. कॉफी हमारी टैनिंग को दूर करता है, लेमन में वाइटमिन सी होता है, यह ब्लीच का वर्क करेगा. एंड कोलगेट, कोलगेट लेना है, वाइट कोलगेट, ड्रेड कोलगेट नहीं ले सकते, इससे हमारी जितनी भी गंदगी है पूरी निकल कर आ जाएगी. एंड यहाँ पर जो सबसे में इंग्रेडेंट है, यह है इनू. इनू हमारी स्कीन के अंदर से गंदगी को बाहर निकालेगा. बहुत टाइम की जो गंदगी होती है ना, तो वो निकलती नहीं जल्दी से. तो इनू को हम इसी लिए एड करें, कि वो फटा-फट से पूरी निकाल दे, और आप इसको एक हफते के लिए स्टोर भी कर सकते हैं, बट इसके अंदर सिर्फ आपने ओलिव वोईल या फिर इवियॉन कैप्सुल एड करना है, उसके बाद दोनों में से ऑप्शनल है, एक चीज एड करना है, एक हफता आप इसको रख सकते हैं, अची तरह से मिक्स कर लेंगे, इसको इसके सारे इंग्रीडियन एक दुसरे में मिल जाने चाहिए, नेक्स हम लोग इसको अच्छी तरह से अप्लाइ करेंगे, और आप इसको एसे ही छोड़ देंगे, अगर आपकी नेक इससे ज्याधा काली है, तो अल्टनेट डेश पर भी आप दिन में एक बार अपलाए कर लीजिए 15 मिनिट के लिए उसके बाद वाइप आउट कर लेना और देखिए आप बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा आप लोगों को वैसे आपके एलबो पर नीस पर अंडराम्स पर इस तरह की डाकनेस हो गई है तो आप इससे बहुत इसली निकाल सकते कोई भी इसमें हामफुल केमिकल नहीं है और यह ना ही इचिंग होती है ना ही जलन होती कुछ भी नहीं होता बहुत इजली अपलाए करके इसको रिमॉप कर सकते अब आप लोग देख लीजे कितने अच्छे से गरदन क्लीन हो चुकी है जितनी टैनिंग और ग कर सकते हैं इसको रखने का तरीका भी मैंने बता दिया है आप लोगों को बहुत अच्छी लगेगी और अच्छी लगी है तो प्लीज यहां तक देखे तो प्लीज लाइक जरूर करना और चैनल पर पहली बार विजिट करें तो जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब कर लो ए कि लो एंचित करेंगा जैंज उल्दी लगी है तो नाखर है तो एंच्छी लगी है यहां चैनल झाहरे नहां जल्दी लगी है